दोस्तों, अगर आप सीएससी आईडी के लिए रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं या बैंक बीसी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको IIBF के सर्टिफिकेट की आवश्यकता होगी। और आप IIBF का सर्टिफिकेट के लिए एग्जाम देना चाहते हैं तो आपको RBI द्वारा नॉमिनेटेड किसी भी इंस्टीट्यूट से इसकी ट्रेनिंग करनी होगी। और इस ट्रेनिंग में कौन-कौन से स्टेप्स फॉलो करने हैं उसके लिए आपको हमारा ये वीडियो कंप्लीट देखना होगा। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आपको कौन सी वेबसाइट पे रजिस्ट्रेशन करना होगा, इस ट्रेनिंग के लिए कितनी फीस पे करनी होगी और कौन-कौन से स्टेप्स को फॉलो करने होंगे। दोस्तों, आपको बैंक बीसी मिले या न मिले, सीएससी की आईडी मिले या न मिले, लेकिन आपको इस ट्रेनिंग में और एग्जाम में लगभग चार से पाँच हज़ार रुपये खर्च होने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं इन सारे स्टेप्स को किस तरह से हमें फॉलो करने हैं, किस तरह से हमें एग्जाम के लिए रजिस्ट्रेशन करना होगा और IIBF के सर्टिफिकेट हम ले सकते हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्द से जल्द कर ले, ताकि हमारे अपकमिंग वीडियो का अपडेट आपको आसानी से मिल सके।
बीसी या बीएफ के सर्टिफिकेट के लिए सबसे पहले हम आएंगे IIBF के इस ऑफिशियल वेबसाइट पे। यहाँ पर आप देखेंगे ऊपर बीसी या बीएफ लिखा है। सबसे पहले ट्रेनिंग फॉर बीसी या बीएफ, उसके बाद आपको इस एग्जाम के schedule, application, admit card, result और डुप्लीकेट सर्टिफिकेट की लिंक मिल जाएगी। तो हमें सबसे पहले यहाँ पर ट्रेनिंग फॉर बीसी और बीएफ इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आप एक नोटिस देखेंगे जहाँ पर क्लियरली लिखा है कि अप्रैल 2024 से आरबीआई ने बीसी या बीएफ एग्जाम में अपीयर होने के लिए बीसी एजेंट की ट्रेनिंग को मैंडेटरी कर दिया है, जिसमें बेसिक सर्टिफिकेशन का ड्यूरेशन 28 आवर्स एवं एडवांस सर्टिफिकेशन 42 आवर्स ड्यूरेशन का है। केवल ऐसे कैंडिडेट जो इस ट्रेनिंग को कंप्लीट कर लेंगे, केवल वही बीसी या बीएफ एग्ज़ाम में अपीयर होने के लिए एलिजिबल होंगे। इस ट्रेनिंग को कंडक्ट कराने के लिए आरबीआई ने कुछ इंस्टीट्यूट भी हैं जिन्हें आइडेंटिफाइड किया है, जैसे कि BIRD हो गया, NIESBUD हो गया, आईआईबीएम और कुछ बैंक जो कि स्ट्रक्चर और मॉड्यूल के अनुसार ट्रेनिंग दे सकेंगे। यहाँ पर उन ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट की कुछ डिटेल भी है, आप देख सकते हैं, कॉन्टैक्ट ईमेल आईडी वगैरह दी हुई है। यहाँ पर हम एक NIESBUD है उसकी एक लिंक दी हुई है जिसे हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। आप कुछ इस तरह से ओपन कर सकते हैं। ये NIESBUD ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट जो है उसका होम पेज है। यहाँ पर सबसे पहले हम बात करेंगे बेसिक सर्टिफिकेशन की। तो यहाँ पर ऐसे बीसी जो सिर्फ ट्रांजैक्शन जैसे कि डिपॉजिट और विड्रावल करते हैं, कैश इन कैश आउट का काम करते हैं, तो ये उसके लिए बेसिक ट्रेनिंग है, जैसे कि payment bank, Airtel payment bank है, एनएसडीएल या इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक। लेकिन ऐसे बैंक जिनमें पूरा बीसी का काम किया जाता है, जैसे कि एफडी वगैरह भी, अकाउंट ओपनिंग सब कुछ किया जाता है, उसके लिए एडवांस सर्टिफिकेशन का प्रोग्राम रखा गया है। तो इस तरह से दो कैटेगरी है।
ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने ट्रेनिंग कंप्लीट कर ली है उन्हें नाइन मंथ के अंदर थ्री अटेम्प्ट में इस बी सी या बी एफ के एग्ज़ाम को क्लियर करना होगा। अगर वो इस एग्ज़ाम को क्लियर नहीं कर पाते तो उन्हें दोबारा इस ट्रेनिंग के लिए इनरोलमेंट करना होगा, दोबारा से सारी ट्रेनिंग लेनी होगी। उसके बाद वो फिर से फ्रेश इनरोलमेंट एग्ज़ाम के लिए करेंगे और दोबारा उस एग्ज़ाम को देंगे। यहाँ पर एक और चीज़ है कि अगर आप एडवांस ट्रेनिंग का सर्टिफिकेशन लेते हैं तो आपको बेसिक सर्टिफिकेशन की कोई भी आवश्यकता नहीं है, उसकी फ़ीस आपको दोबारा पे करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर आपको इस ट्रेनिंग के लिए भी फ़ीस पेड करनी होगी। आप इस पीडीएफ को ओपन करके देखेंगे कि अगर आप सिर्फ बेसिक सर्टिफिकेशन कोर्स करना चाहते हैं तो आपको अमाउंट अठारह सौ रुपये, जिसमें जीएसटी तीन सौ चौबीस रुपये मिला के टोटल इक्कीस सौ चौबीस रुपये आपको पे करना होगा। और अगर आप एडवांस सर्टिफिकेशन का कोर्स करते हैं तो सत्ताईस सौ G S T four eighty six यानी चार सौ छियासी और इकतीस सौ छियासी रुपये आपको पेमेंट करना होगा। ये अगर आप ऑनलाइन के माध्यम से ये ट्रेनिंग लेते हैं। ऑफलाइन का आप नीचे देख सकते हैं कुछ इस तरह से आ, ये फीस स्ट्रक्चर है। अब हम देखेंगे कि कौन कौन से पूरे स्टेप्स हैं जो ड्यूरिंग रजिस्ट्रेशन आपको करने होंगे और ट्रेनिंग के दौरान। तो सबसे पहले हमने देखा कि हमें NIESBUD की इस ऑफिशियल वेबसाइट पे विजिट करना होगा। यहाँ पर आप प्रोग्राम डैशबोर्ड देखेंगे, ट्रेनिंग का कैलेंडर आपको मिल जाएगा। आप जिस डेट पे ट्रेनिंग करना चाहते हैं उसकी चॉइस करेंगे, रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिल करेंगे, ओटीपी के द्वारा अपने फॉर्म को वेरीफाई करेंगे और एक बार जब आप ओटीपी वेरीफाई करते हैं तो आप पेमेंट गेटवे पे रीडायरेक्ट हो जाते हैं। वहाँ आपको पेमेंट गेटवे पे आपको अपना पेमेंट करना होगा। पेमेंट कंप्लीट होने के बाद यानी सक्सेसफुल जब आपका हो जाता है तो आपको एक्नॉलेजमेंट मिलता है रेफरेंस आईडी के साथ आप, आपके पेमेंट की। उसके बाद आपकी जो ट्रेनिंग डेट आपको जो मिलती है उसके लिए आप रजिस्टर्ड हो जाते हैं। आपको जूम लिंक मिलती है उस ट्रेनिंग की। ट्रेनिंग स्टार्ट के दो दिन पहले ही आपको वो लिंक मिल जाती है, आपके मोबाइल नंबर और अपने जो ईमेल आईडी है उस पर मिलती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये सारी प्रोसेस है। और जब आपको जूम लिंक मिल जाती है तो उसके बाद आपको उस प्रोग्राम शेड्यूल डेट और टाइम के अकॉर्डिंग आपको अपनी ट्रेनिंग को कंप्लीट करना होता है। किसी प्रकार की समस्या आती है तो आपको यहाँ पर व्हाट्सएप नंबर भी दिया जाता है। और आपको जब एक बार आपकी ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाती है तो आपको IIBF के वेबसाइट पे ही बी सी या बी एफ के एग्ज़ाम के लिए अप्लाई करना होता है। जैसे कि हमने बताया कि अगर आप एडवांस ट्रेनिंग ले लेते हैं तो आपको बेसिक ट्रेनिंग की सर्टिफिकेशन की आवश्यकता नहीं होती है। तो बेहतर है कि आप पहले से ही एडवांस सर्टिफिकेशन का कोर्स आप करें ताकि आपको दोबारा किसी प्रकार का एग्ज़ाम देना न पड़े। तो यहाँ पर आपको सेशन प्लान मिल जाते हैं कि आप जिस तरह की ट्रेनिंग लेते हैं, जैसे एडवांस का जो ये सेशन है।
तो यहाँ पर पूरा ड्यूरेशन लिखा है कि किस टाइम ड्यूरेशन में कौन सा टॉपिक आपको कवर किए जाने हैं और टोटल यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ट्रेनिंग ड्यूरेशन या फोर्टी का ट्रेनिंग सेशन होगा जो सिक्स डेज़ में होगा। तो इस तरह से जो भी आप सर्टिफिकेशन करना चाहते हैं वो आप यहाँ से देख सकते हैं, उसका प्लान देख सकते हैं। यहाँ पर एडवांस सर्टिफिकेशन का हम आपको प्रोग्राम कैलेंडर दिखा रहे हैं कि जैसे कि ये ऑनलाइन मोड का प्रोग्राम है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सेशन कौन कौन से बैच और कब कब स्टार्ट हो रहे हैं, उनके प्रोग्राम डायरेक्टर और कोऑर्डिनेटर कौन कौन हैं और बैच साइज यहाँ पर आप देख सकते हैं थर्टी फाइव का बैच रहेगा। यहाँ मैं जूम आउट करता हूँ, यहाँ प्रोग्राम डिटेल में आप क्लिक here करके जो हमने अभी दिखाया कि एडवांस का जो प्लान था वो यहाँ से भी आप देख सकते हैं। और यहाँ आप रजिस्ट्रेशन लिंक पे क्लिक करते हैं तो आप इसके बाद इसके रजिस्ट्रेशन वाले पेज पे चले जाते हैं। जैसे हमने इस लिंक पे क्लिक किया तो ये स्लॉट ऑलरेडी फुल था, तो मैं बैक करके दूसरा ओपन करूँगा। मैं सत्रह सितंबर वाला ये रजिस्ट्रेशन प्लान का ये कुछ इस तरह से ओपन करूँगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ institute name, program type, course name, course category, ये डायरेक्टर नेम और उनके कॉन्टैक्ट नंबर और कोऑर्डिनेटर के कोड नंबर यहाँ पर आप देख सकेंगे। और इस तरह से आपको ये फॉर्म पूरा कंप्लीट करना है। आपको अपना नाम, mobile number, email ID, gender, physical challenge है या नहीं, कैटेगरी, उसके बाद यहाँ से अपना एजुकेशन और आइडेंटिटी प्रूफ में आप कौन से डॉक्यूमेंट देंगे उसका document number, mother's name, address, city, country, state या फिल करेंगे और यहाँ से अपना डिस्ट्रिक्ट चूज़ करेंगे, एरिया पिन कोड और अपनी फ़ोटोग्राफ यहाँ पर जेपीजी में पचास के बी मैक्सिमम साइज है वो अपलोड करेंगे। उसके बाद यहाँ से आप इसे सबमिट करेंगे। तो जो भी हमारी डिटेल होगी यहाँ हम फिल कर देंगे अपने आधार और पैन के अनुसार, ताकि कोई मिस्टेक ना हो, क्योंकि इसी के बेस पे हमारा अकाउंट ओपन होना है और हमारा जो है हमें बीसी मिलना है। तो हम सारी डिटेल पूरी तरह से फिल करेंगे, एक बार फॉर्म का रिव्यू देख लेंगे पूरी तरह से सबमिट करने से पहले। और इस तरह से आपको मैसेज मिलेगा एडेड ट्रेनिंग टू एपीआई, आपको ओके पे क्लिक करना है। यहाँ पर आपका यूज़र नेम और पासवर्ड, इस यूज़र आईडी और पासवर्ड का यूज़ करते हुए आप NIESBUD पे अपना लॉगिन कर पाएंगे और ट्रेनिंग संबंधी डिटेल देख पाएंगे। तो यहाँ पर हमें इस ओटीपी को वेरीफाई कर देना है। वेरीफाई करने के बाद आपको कुछ इस तरह से पेज मिलेगा, accept all instruction term and condition and proceed to pay. यहाँ पर आपको पे का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर स्टूडेंट लॉगिन का ऑप्शन है।
यहाँ पर अगर आप पेमेंट नहीं करते, डायरेक्टली आपको स्टूडेंट लॉगिन पे चले जाना है और उसके बाद लॉगिन के बाद आप यहाँ उसका पेमेंट कर सकते हैं। तो इसके लिए यहाँ पर जो स्टूडेंट लॉगिन की लिंक दी हुई है इस पर आप क्लिक करेंगे और इसका यूज़र आईडी पासवर्ड इंटर करेंगे और लॉगिन करेंगे।
तो
जब आप स्टूडेंट लॉगिन पे क्लिक करते हैं तो कुछ इस तरह से लॉगिन यूज़र आईडी पासवर्ड का यूज़ करके आप लॉगिन कर पाएंगे। और जैसे ही आप इस पर लॉगिन करते हैं तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से इसका डैशबोर्ड ओपन होगा, जिसमें profile, live classes, reading material, assignment, assessment, profile, feedback और पासवर्ड चेंज करने का ऑप्शन मिलता है। यहाँ आप अपनी पूरी प्रोफाइल को देख सकते हैं। और उसके बाद सबसे पहले अगर आपने पेमेंट नहीं किया था पहले तो यहाँ पर आपको पेमेंट का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पर आपको जो आपके ट्रेनिंग डायरेक्टर हैं या कोऑर्डिनेटर हैं उनकी डिटेल भी मिल जाती है, ट्रेनिंग का टाइम वगैरह मिल जाता है, लाइव क्लासेस आप देख सकेंगे, रीडिंग मटेरियल, असाइनमेंट कंप्लीट कर पाएंगे। और ये सारा कुछ आपको कंप्लीट करना है। और जब आपका ये इसका सर्टिफिकेट जनरेट हो जाएगा, इसके बाद ही आप उस सर्टिफिकेट नंबर का यूज करते हुए बीसी या बीएफ के एग्ज़ाम के लिए अप्लाई हो सकते हैं। तो इसे कंप्लीट करने के बाद आपको वापस से IIBF के इस होम पेज पे आना है। यहाँ पर आपको अप्लाई नॉन मेंबर पे क्लिक करना है। आप देखेंगे सबसे पहले आपको यहाँ पर ट्रेनिंग आईडी और रजिस्ट्रेशन नंबर पूछा जाता है और इस कैप्चा को सॉल्व करके आप इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर पाएंगे। बाकी प्रोसेस उसी तरह है जैसे हम पुराने फॉर्म को अप्लाई करते थे। यहाँ से आप एडमिट कार्ड अपना देख पाएंगे और डाउनलोड कर पाएंगे। जो भी रिसेंट एग्ज़ाम होंगे यहाँ उनकी लिंक दी हुई होती है, तो आप यहाँ से अपने एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर पाएंगे अपने मेंबरशिप नंबर को इंटर करके। ठीक इसी तरह आप यहाँ अपने रिजल्ट का देख पाएंगे, जो भी आपने एग्ज़ाम पास किए हैं और जो भी एग्ज़ाम के रिज़ल्ट यहाँ पर लाइव हो चुके हैं, यहाँ से आप सेलेक्ट करेंगे उस लिंक से और अपने एग्ज़ाम का नेम और यहाँ से अपने रिज़ल्ट को देख पाएंगे। इन केस अगर आपका सर्टिफिकेट जो IIBF का वो कहीं खो जाता है तो यहाँ आप अपनी डिटेल, मेंबरशिप या रजिस्ट्रेशन नंबर और बाकी सारी डिटेल डाल के आप अपने सर्टिफिकेट की डुप्लीकेट कॉपी के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं।
तो दोस्तों आई होप ये वीडियो आपको पसंद आएगा। हमारे वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और अपने दोस्तों को भी शेयर करना मत भूलें। हम फिर मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ। आपका दिन शुभ रहे। धन्यवाद।